Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS application development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने Pulse Animation जो है वो क्रिएट करनी है। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं सिमुलेटर के अंदर मेरे पास एक लाइव रनिंग एग्जांपल है। पहले मैं इसकी आपको वर्किंग दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊँगा कैसे आप बड़े ही ईजी एंड सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एग्जांपल्स हैं वो अपनी iOS devices के लिए Xcode के अंदर स्विफ्ट लैंग्वेज की हेल्प के साथ इम्प्लीमेंट कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक वाईफाई का जो इमेज है वो यहाँ पे यूज़ किया है और उसके चारों ओर स्वर्ल की तरह आप देख सकते हैं Pulse Animation जो है वो मैंने क्रिएट की हुई है ताकि एक यूज़र को अलग ही जो एक्सपीरियंस है एनिमेशन का वो यहाँ पे मिल पाए। तो यही है हमारी आज की एग्जांपल। इसमें बस हमने ये जो एनिमेशन आप देख रहे हैं ये किस तरीके से क्रिएट करनी है, ये राउंड जो सर्कल्स हैं यहाँ पे तीन, ये किस तरीके से यहाँ पे पल्स करवाने हैं, एनिमेट करवाने हैं, वो हमने यहाँ पे सीखना है। तो काफ़ी सारी एप्लीकेशंस के अंदर इस तरीके की जो रिक्वायरमेंट है वो रहेगी। चलिए यहाँ पे आप देखिए मेरे पास थ्योरी के रिलेटेड भी एक दो टर्म्स हैं, वो आपके लिए जानना काफ़ी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने से पहले मैं हर एग्जांपल के अंदर थ्योरी के रिलेटेड एक दो टर्म्स आपको ज़रूर बताता हूं ताकि गूगल पे आप इन टर्म्स को सर्च करके इनके बारे में और भी जो नॉलेज है वो गेन कर पाएँ। तो सबसे पहला टर्म जो है वो है एनिमेशन। तो एनिमेशन जो है वो iOS के यूज़र इंटरफेस में काफ़ी एक क्रिटिकल पार्ट है जो कि यूज़र को एबिलिटी देता है ताकि वो अपनी जो अटेंशन है वो ड्रॉ कर पाए किसी पर्टिकुलर एरिया पे। एनिमेशन के साथ आपकी जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी पॉलिश्ड नज़र आती है और उसे यूज़ करना काफ़ी इजी हो जाता है। वैसे तो iOS के अंदर काफ़ी set of different APIs available हैं जिनके साथ आप एनिमेशन क्रिएट कर सकते हैं। उन्हीं में से सबसे एक इम्पॉर्टेंट API है वो है U I view dot animate. तो इस एग्जांपल के अंदर हमने एक और आ, फंडा जो है वो सीखना है, वो है सी ए बेसिक एनिमेशन का। तो iOS के अंदर जो core animation है उसका जो ईजीएस्ट फॉर्म है एनिमेशन की वो है सी ए बेसिक एनिमेशन। इस क्लास की हेल्प के साथ आप आ, किसी भी लेयर की प्रॉपर्टीज़ जैसे उसका फ्रेम, बैकग्राउंड कलर, पाथ और सी ए शेप लेयर का भी आप जो फ्रेम है, बैकग्राउंड कलर है, पाथ है, इस तरीके के जो प्रॉपर्टीज़ के अंदर मॉडिफिकेशन करके आप उस पे एनिमेशन वाला जो इफेक्ट है वो डाल सकते हैं।
तो चलिए अब हम देखते हैं इसको प्रैक्टिकली हमने इस एग्जांपल को किस तरीके से जो है इम्प्लीमेंट करना है। तो सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ, इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज़ कर देता हूँ। एक नए प्रोजेक्ट के साथ यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन जो है वो स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पे एक प्रोजेक्ट क्रिएट करूँगा, सिंगल व्यू एप्लीकेशन होगी। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। प्रोजेक्ट नेम के अंदर आप आज की एग्जांपल का जो भी नेम देना चाहते हैं वो यहाँ पे दे सकते हैं। तो मैं अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे रख देता हूँ Pulse Animation, और इसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और जो लैंग्वेज हमने यूज़ करनी है वो करनी है स्विफ्ट। तो चलिए नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब आपने लैपटॉप के अंदर कहीं पे भी जहाँ पे भी आपको बढ़िया लगे आपने एक फ़ोल्डर क्रिएट करना है ताकि उस फोल्डर के अंदर आज की एग्जांपल का जो सारा सोर्स कोड है वो सेव हो पाए। तो मैंने कुछ इस तरीके से इसको क्रिएट कर दिया है प्रोजेक्ट को, और इसके अंदर प्रोजेक्ट मेरा जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे बन चुका है। और अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो स्विफ्ट का जो वर्जन है वो मेरे पास है 5, और अगर बात करें XCode की तो ये है मेरे पास 10.2.1। अगर आपके पास इससे भी हायर वर्जन है तब भी आप इस, इस एग्जाम्पल को इसी वे के साथ ईजिली डेवलप कर पाएंगे। और जो मेरे पास लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। तो सबसे पहला काम है आपने एक वाईफाई की जो इमेज है वो यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करनी है इस असेस्ट फोल्डर के अंदर। तो चलिए मैं यहाँ पे देख लेता हूँ कहाँ पे मेरा जो आ, फोल्डर है उसमें मैंने जो है इमेजेस जो है वो रखी हुई हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे अब हमने इस इमेज को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है इस तरीके से, और आप देख सकते हैं जो इमेज मेरी है वो यहाँ पे आ चुकी है प्रोजेक्ट के अंदर। अब हमने मेन डोर स्टोरी बोर्ड में जाना है और इस इमेज को प्लेस करना है इमेज व्यू एलिमेंट के अंदर। तो अब मैं ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू यहाँ पे सर्च करूँगा इमेज व्यू और इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं। यहाँ पे बिल्कुल हॉरिजेंटली एंड वर्टिकली सेंटर में इसको अलाइन करना है आपने। एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के थ्रू जो इमेज आपने इंपोर्ट की थी उसे यहाँ पे सेट करना है। और अब आपने आ, इसको थोड़ा सा कम कर देते हैं, आ, चलिए इतना बहुत है। और अब इसको जो है वर्टिकली एंड हॉरिजेंटली इन कंटेनर आपने करना है, तो मैं इसको यहाँ पे कुछ इस तरीके से ऐड कर देता हूँ। और आप चाहें तो इसका जो साइज़ है वो यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो मैं साइज़ यहाँ पे सेट कर देता हूँ 250। अंडू कर देते हैं एक बार इसको, और दोबारा से इसको जो है यहाँ पे क्लियर करते हैं पहले कंस्ट्रेंट्स, और यहाँ पे मैनुअली ऐड करते हैं कंस्ट्रेंट्स।
पहले विड्थ एंड हाइट सेट कर देते हैं यहाँ पे, और अब आपने यहाँ पे horizontally and vertically in container यहाँ पे करना है। तो चलिए यहाँ पे मेरे जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो सेट हो चुके हैं। अब हमने इसका जो IB outlet and IB action दोनों ही क्रिएट करने हैं। तो उसके लिए आ, मैं अपना जो फेवरेट मेथड है असिस्टेंट एडिटर, उसी की हेल्प लूँगा। तो बेसिकली यहाँ पे IB आउटलेट की ही हमें ज़रूरत पड़ेगी, IB एक्शन हमने यहाँ पे क्रिएट नहीं करना है। तो मैं असिस्टेंट एडिटर के थ्रू यहाँ पे साइड वाले पैनल्स को हाइड कर देता हूँ और यहाँ पे by default view controller class open हुई है, इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप, और यहाँ पे अब मैं लिखूँगा IB आउटलेट का नेम। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई इमेज व्यू और इसे कनेक्ट कर देते हैं। तो चलिए फिर से स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर चलते हैं, साइड वाले पैनल्स को अनहाइड करते हैं, इसको एक बार सेव करते हैं और व्यू कंट्रोलर के अंदर जाने के बाद अब हमने जो यहाँ पे कोडिंग है वो करनी है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक एरे यूज़ करनी है, तो उसका नेम रखेंगे पल्स लेयर्स। किस टाइप की एरे होगी, सी ए शेप लेयर टाइप की एरे होगी, ब्लैंक एरे इसको हम क्रिएट करेंगे। अब हमने जो एक फंक्शन है Pulse Animation को क्रिएट करने के लिए, वो हमने यहाँ पे क्रिएट करना है। मगर उससे पहले जो हम एक और फंक्शन क्रिएट करेंगे यहाँ पे, अब हम फंक्शन यूज़ करेंगे, function animate pulse layer at index int. इस तरीके से एक फंक्शन को क्रिएट करेंगे। उसमें हमने पल्स लेयर कौन सी लेयर को यूज़ करना है इंडेक्स के थ्रू असेस करेंगे, स्ट्रोक कलर यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। तो आप जो भी कलर का पल्स यहाँ पे देना चाहते हैं उसका कलर यहाँ पे स्पेसिफाई आप जो है वो कर सकते हैं। अब हमने animation की जो स्केलिंग है वो करनी है, तो मैंने यहाँ पे कमेंट एक लगा दिया है ताकि आपको पता चल पाए। तो चलिए स्केल करते हैं इसको। सी ए बेसिक animation यूज़ करेंगे, की पाथ उसका जो पैरामीटर है वो हम देखेंगे और ट्रांसफॉर्म डॉट स्केल यहाँ पे यूज़ करेंगे। अब हमने स्केल animation डॉट उसका जो फ्रॉम वैल्यू है वो सेट करेंगे 0.0, और स्केल animation कहाँ तक जाएगी उसकी भी वैल्यू यहाँ पे सेट करेंगे 0.9।
अब हमने स्केलिंग तो यहाँ पे सेट कर दी, सर्कल छोटे से बड़ा होगा। अब हमने ऑपेसिटी उसकी जो है वो सेट करनी है। उसके लिए मैंने यहाँ पे कमेंट लगा दिया है। ऑपेसिटी एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्रिएट करते हैं, किस टाइप का होगा, सी ए बेसिक animation टाइप का होगा। और यहाँ पे भी हम की पाथ को यूज़ करेंगे और यहाँ पे हम उसका नेम जो है वो देंगे ऑपेसिटी। अब हमने opacity animation dot from value यहाँ पे यूज़ करेंगे 0.9, ऑपेसिटी टू वैल्यू यहाँ पे यूज़ करेंगे और उसकी वैल्यू यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे 0.0। अब हमने ग्रुपिंग करनी है Animation की, तो उसके लिए यहाँ पे ग्रुपिंग द Animation, एक ग्रुप यहाँ पे ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्रिएट करते हैं, सी ए Animation ग्रुप। चलिए अब हमने आ, ग्रुप Animation के अंदर जो है एनिमेशंस बतानी है, कौन कौन सी हमने Animation यहाँ पे अप्लाई करनी है। दो ऑब्जेक्ट यहाँ पे अप्लाई करेंगे। Animation को ग्रुप्स में आ, हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिया है। ग्रुप Animation की ड्यूरेशन कितनी होगी, कहने का मतलब स्केल Animation ऑपेसिटी Animation दोनों की ड्यूरेशन होगी 5 सेकेंड। और रिपीट करना है कि नहीं करना उसके रिपीट काउंट यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। यहाँ पे हम यूज़ करेंगे ग्रेटेस्ट फाइनाइट मैग्नीट्यूड और टाइमिंग फंक्शन अब हम अप्लाई करेंगे ग्रुप Animation के ऊपर। डॉट ईज आउट यहाँ पे यूज़ करेंगे। Pulse layer index dot add करेंगे उसके ऊपर ग्रुप Animation और की यहाँ पे यूज़ करेंगे हम ग्रुप Animation, उसका नेम जो है उसको प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक फंक्शन जो हमने बार बार यूज़ करना है अपनी Pulse Animation के लिए, वो फंक्शन मैंने यहाँ पे क्रिएट कर दिया है। आप चाहें तो वीडियो को यहाँ पे पॉज करके इसकी कोडिंग जो है वो आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो चलिए अब हमने जो एक और फंक्शन है वो यहाँ पे क्रिएट करना है, तो उसको भी यहाँ पे क्रिएट कर देते हैं। फंक्शन मेक Pulse Animation.
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो कोड है वो मैंने पहले से ही लिख रखा है ताकि थोड़ा सा टाइम जो है वो हमारा सेव हो पाए। तो उस कोड को मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ और फिर आपको लाइन बाय लाइन जो है वो आपको बता दूंगा किस तरीके से कोड जो है वो वर्क करता है। तो चलिए यहाँ पे कोड मैं कमांड we के थ्रू जो है वो यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक फॉर लूप मैंने यूज़ की है, ज़ीरो से लेके टू तक चलेगी। आ, और उसके बाद में यहाँ पे सर्कुलर पाथ मैंने यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है जो कि यू आई बेजियर पाथ, जो कि यहाँ पे एक फंक्शन है जिसकी हेल्प के साथ हम जो सर्कल है उसको क्रिएट कर सकते हैं। अब हमने पल्स लेयर यहाँ पे यूज़ करनी है, उसका पाथ जो है इस सर्कुलर पाथ के अकॉर्डिंगली हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे। फिल कलर जो हमने यूज़ करना है वो बिल्कुल नहीं यूज़ करना, सर्कल बिल्कुल एम्प्टी होगा। और उसकी जो लाइन विड्थ है टू पॉइंट ज़ीरो कर दी है मैंने, लाइन कैप यहाँ पे राउंड कर दिया और उसकी जो पोजीशन रखी है वो बिल्कुल इमेज के सेंटर में रखी है। आप देख सकते हैं मैंने इमेज का ही एक्स और इमेज का ही वाई जो है, सेंटर वाई जो है वो यहाँ पे निकाला है और इस पल्स को ऐड किया है अपनी सब लेयर के अंदर और पल्स लेयर जो हमारी एरे है उसके अंदर हमने इसको जो है अपेंड किया है। तो अब आप देख सकते हैं। और उसके बाद में मैंने dispatch queue dot main dot async after यहाँ पे आ, फंक्शन जो है वो यूज़ किया है और किस तरीके से मैंने पर्टिकुलर लेयर को एनिमेट करवाया है। यहाँ पे तीन लेयर्स हम यूज़ करेंगे, ज़ीरो इंडेक्स पे, पहले इंडेक्स पे और दूसरे इंडेक्स पे। और हर बार हम यहाँ पे जो हमारा ये आ, custom animate pulse layer at वाला फंक्शन है इसको हम तीन बार कॉल करेंगे और उसमें जो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से हमने टाइमिंग की जो डिफरेंस है वो रखना है। पहला दो सेकंड, दूसरा चार सेकंड, तीसरा पाँच सेकंड, इस तरीके से हमने मल्टीपल लेयर्स को जो है वो यहाँ पे एनिमेट करना है एट ए टाइम और उससे हमें जो Pulse Animation का जो इफेक्ट है वो यहाँ पे नज़र आएगा। तो इस मेक Pulse Animation वाले फंक्शन को आपने व्यू डिड लोड के अंदर जो है वो कॉल करना है ताकि जैसे ही आपकी एप्लीकेशन रन हो ऑटोमेटिकली जो है वो आपका Pulse Animation वाला जो फील है वो आपकी एप्लीकेशन के अंदर जो है वो आ पाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आप चाहें तो वीडियो को यहाँ पे पॉज करके आ, इसकी जो कोडिंग है वो नोट डाउन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे पास एक बढ़िया ऑफ़र है आपके लिए। हम अपनी एक Pendrive सेल कर रहे हैं जो कि है नाइन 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 रुपीज़ की, जिसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वीडियो की।
उसे हम इंडिया में कहीं पे भी डिलीवर कर सकते हैं और उसमें काफ़ी सारा मटेरियल जो है वो हमारी वीडियोस के रिलेटेड है, कोडिंग फाइल्स हैं जिनको यूज़ करके आप और भी ज़्यादा यहाँ पे जो है वो लर्न कर सकते हैं। तो उसको ऑर्डर ज़रूर कीजिए उस पेन ड्राइव को। तो चलिए कोड हमारा बिल्कुल रेडी है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो है वो भी रेडी है। अब इसको हम रन करके देखते हैं। बिल्ड एंड रन मैंने कर दिया और देखते हैं सिमुलेटर के अंदर हमारी जो ऐप है वो किस तरीके से वर्क करती है। तो बिल्ड सक्सीड हो चुका है, ऐप हमारी आप देख सकते हैं यहाँ पे सिमुलेटर के अंदर जो है वो आ, चलने को तैयार है। तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं जो Pulse Animation वाला इफ़ेक्ट है वो बिल्कुल सही तरीके से यहाँ पे निकल के आया है। तो अगर आप इसका जो कलर है आप चेंज करना चाहते हैं तो पल्स का कलर भी आप चेंज कर सकते हैं। तो एक दो मॉडिफिकेशन मैं आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आ, देख लेते हैं यहाँ पे कहाँ है कलर वाली प्रॉपर्टी। कोड को मैं यहाँ पे हाइड कर देता हूँ। तो ओपेसिटी भी हो गई है हमारी, सी ए बेसिक Animation भी हमने यहाँ पे अप्लाई कर दी है। तो यहाँ पे आप देखिए मैंने ब्लू कलर लिया है, तो यहाँ पे मैं रेड कलर कर देता हूँ अब, और इसको फिर से रन करते हैं। और अब आप देखेंगे जो पल्स का कलर होगा वो रेड कलर का होगा। तो इस तरीके से आप थोड़ी बहुत इस एप्लीकेशन के अंदर मॉडिफिकेशन करके अपने अकॉर्डिंगली जो एप्लीकेशन का डिज़ाइन है वो आप तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए। अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही हम कोई नई वीडियो अपने चैनल के ऊपर अपलोड करें तो उसका जो नोटिफिकेशन है उसी टाइम पे आपके पास जो है वो पहुंच पाए। तो फ्रेंड्स चैनल के साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तब के लिए बाय बाय।